फ्रेंट्स आज की वीडियो बहुत ही एक्साइटिंग होने वाली है क्योंकि ये वीडियो जो है सिर्फ और सिर्फ फैंस के बारे में अच्छा है डीसी ब्रॉशलस फैंस ये आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाएंगे प्रिंटर्स पीसी और सर्वर्स हर जगा इनका इस्त प्रिंग आपको स्वाइट जाए प्रिंग छाएंस के ब्लॉशलस प्रेंट्स ये ब्लाक इस तरीका की पॉलेरिटी रखता है मतलब अगर ब्लाक कलर है तो आपको अफ्रिबडी नोज मेरे खाल से जादतर लोग जानते हैं जो भी अलेक्रोनिक्स का काम करते हैं कि ब्लैक is equal to minus, black stands for minus and red stands for plus, so positive charge आपने इसमें देना है, negative charge इसमें देना है, अगर आपने DC brushless fan जितने भी होते हैं, अगर इसमें reverse polarity किया तो this thing will be destroyed, ये खराब हो जाएगा, बिल्कुल काम नहीं करेगा, जल जाएगा, इसमें से काफी सारा दूहां भी निकलेगा, ये वीडियो सिर्फ उसी type के fan के लिए, मैंने ये इस तरीके के fan काफी सारे purchase किये, इन में basically black color के wire थे, अब तो आप देख रहे होगे, इन में red and black है, ये तो सारा कमाल मेरा है, लेकिन इनको बनाते हुए, मुझे काफी परिशानी का सामना हुआ, मैंने चाहता कि आप भी इस परिशानी का सामना करें, तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो आपको मैं खोल के दिखाता हूँ कि इसके साथ करना क्या है, किस तरीक से से कोलेंगे, stick अलगा होता है, नीचे से हटाएं, अंदर से locking C clip को remove करें, इस तरीक से, अगर plastic का है, तो easily remove हो जाएगा, carefully कीजएगा, वरना ये जो है उड़ जाता है, fly off हो जाता है, फिर आप डूंडते रह जाएंगे कि ए क्लिप कहां गया, ये क्लिप basically फैन को locking position में लॉक करके रखता है, वर फैन बाहर नहीं आता है, अभी एक एसानी से बाहर आ रहा है, बाल बेरिंग्स इसमें लगे होए है, बाल बेरिंग्स से ट्विस्ट करते जाएं और ऊपर की तरफ खीचते जाएं इस तरीके से, आखिर में निकल जाएगा वायरों को इस तरह से बोर्ट को और इसकी कोईल्स को इस तरीकी से पकड़ के अपने नहीं खीचना है, यहां से soldering pads पे से remove हो जाएगी, और फिर आप struggle करते जाएंगे परिशान जाएंगे क्या करना है, वायर को इस तरह से पकड़ कर खीचे, और उसके बाद आप देखें कि इसमें क्या किया हुआ है, एक तो यह वाला है, और एक है दूसरा वाला, इसका भी मैं C-clip remove करता हूँ, आप देख सकेंगे कि अंदर क्या है इसके, इसे भी हमने remove कर और इस तरह की से आप fan blade को अराम से remove करें, और coils को आप वही procedure repeat करें, gently slightly shake करते हुए आपने उपर लाना है, अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें, इन दोनों मैंसे एक जलता हुआ है, एक जल चुका है मुझसे, मैंने wiring combination जो था, टेस्ट करने के लिए, flip किया और वो जल ग तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि क्या, कौनसा wire combination चलाएगा इस fan को, अब आप देख सकते हैं, इस PCB के उपर बहुत ही nicely, बहुत ही अच्छी तरुके से marking हुई, वे black color, जहां मैंने connect किया, वहाँ यहाँ पर एक negative का sign है, आप देख सकते हैं, marking इस पर, आपको नज़रा दी यह negative बना हुआ है, और यहाँ positive बना हुआ है, तो positive पर आपने red wire लगा देना है, positive आप यहाँ लग जाएगा, यह negative लग जाएगा, positive की एक और निशानी यह है, कि यह positive जो हमेशा diode के साथ लगा होता है, तो वहाँ आपने positive दे देना है, अगर print नहीं हुआ है, तो कुछ misunderstanding न हो, इसले मैंने आपको एक clue दे दिया, उसके बाद PWM, उसके बाद भी आपका यह वाला fan नहीं होगा, जिसमें black wire होते हैं, इसके 4 points ही होते है, point number one, two, three, and यह four, यह वाला, ठीक है, तो fourth point जो है PWM लिखा हुआ है, अगर fourth हो या second हो, कहीं भी PWM लिखा है, उसे आपने short कर द wire वाले जो होते हैं, जिसमें चारो ही black होते हैं, इसमें सबस्क्री परिशानी होती है, कि positive और negative आपको पता नहीं चल रहा होता है, अगर board पे printed है, तो आप positive और negative देखकर वहाँ सो order कर लें, बाहर से आपको दाके परिशानी नहों, red and black wire आप easily positive और negative के लिए चुनाव कर सक और इसके साथ आपने PWM को short कर देना है, वरना ये वाला फैन, especially जो all black coded wire वाला है, इसके अंदर PWM के साथ से short करना जरूरी हो, वरना ये बिलकुल नहीं चलता, अब power correct polarity में भी देने के बाद भी ये on नहीं होता, तो इन फैनों में ये एक खराबी है, मेरे खाल से ये old versions है DC brushless fan के, लेकिन काफी durable है, और अगर आपने खरीद लिया गलते से purchase कर लिया है, तो भबरानी की बात नहीं, ये एक तरीका है, जो इस तरीके से आप इस fan को चला सकते है, अब मैं इसे वापस assemble कर देता हूँ, आप देख सकते है, assemble करने का तरीका बड़ा simple है, वायरों को twist कर इसे, और ज़रा देहान ये रखना है, आपने के wire खेचे नहीं, वनना ये जो board है, इस पर से wire strip हो जाएंगे, फिर ये fan के wire आपको trace करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, कि कहा जाकर इसे, आपने solder करने है, इस तरीके से आपने ये कर दिया, और ये fan आपका, इसके पर बाल बेरिंग भी लाजिम लगाईएगा, और ना काम नहीं करेगा, मैंसे वापस assemble कर रहा हूं आपके लिए quickly, वीडियो काफी लंबी हो चुकी है, अमीद है आपको बोर नहीं हो रहे हूंगा, अगर बोर हो रहे हूं तो इसके लिए माजरत, इसके लिए स्वारी कर सकते ह यहां यहां से पास करते हैं बहर की तरफ, यहां से बहर निकल आए, और इस तरीके से अपने से ट्विस्ट करके बिठा दिया, अब मदेबोड इसका PCB अराम से फिट हो गया है, वाइर्स को आप ट्विस्ट कर लें तक अच्छे से यहां से फ्लाट रहना चाहिए, वरना य फैन डिट को वापस आप इंस्टाल करें, पीछे वाले बाल बैरिंग को आप चेक करें, सही तरीके से इंस्टाल है, सी क्लिप मेटलिक है तो इसे थोड़ा से अड़ेस्ट करें, थोड़ा से मैं प्रेस करूँगा ताकि वो नजदीक आ जाए, लॉक अच्छे से बंद हो स कम्बिनेशन चेक करने के दोरान, और यही हाथ साब के साथ ना हो, इसलिए यह वीडियो बना रहा हूँ, थीक है, वीडियो हेलपफुल लगे तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, स्टिकर ऑप्शनल है, वापस लगाने तो लगा दें, अच्छा है, प्रूफ रहेगा आपका पीछे से फैन, लेट्स चेक इडाउट, कौन सा वाला चल रहा है, यह वाला खराब है, पोलारेटी का दिहान रखें, नेगिटिव नेगिटिव में जाएगा, हमेशा पॉजिटिव पॉजिटिव में जाएगा, वनना यह डीसी ब्रॉशलस फैन जो है यह एक मिनिट बिने लगता है, इन्हें जलने में, दूसरा फैन चेक करते हैं, जो हमने अभी अभी आपके सामने बंद किया है, और यह देख सकते हैं, यह चलेगा इंशाला, और यह मुझे ठणी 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 हमाई दे रहा है, आप देख सकते हैं, तो वीडियो बन और यह नहीं, ओपन करके देखें, शायद आपके पैसे बज्जे हैं, उमीद है वीडियो पसंद आई होगी आपको, अगले वीडियो तक के लिए इजासत अपना खेल रखिएगा, और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, इन्फरमेशन है, जितनी शेयर की जाए अच्छा है, लोगों का फायदा होगा, भला होगा